जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं MP ITI के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल्स में देख पा रहे हैं कि MP ITI की फर्स्ट राउंड की मेरिट लिस्ट कब जारी की जाएगी, लिस्ट में नाम आने के बाद में हमको क्या करना होगा, ये सारी प्रोसेस इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। अगर दोस्तों आपने MP ITI में एडमिशन लिया था तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। आपको इस वीडियो को देखने के बाद में आपके मन में ITI से संबंधित जितने भी सभी डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों MP ITI में एडमिशन लेने के लिए 2021 में सबसे पहले आपको पता होगा कि आपको एक रजिस्ट्रेशन करना था, इसके बाद में आपको Choice Filling करनी थी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं रजिस्ट्रेशन और Choice Filling की लास्ट डेट यहाँ पर 8 अगस्त रखी गई थी, यानी कि दोस्तों आप 8 अगस्त तक दोस्तों फर्स्ट राउंड की Choice Filling और रजिस्ट्रेशन कर सकते थे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब दोस्तों हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया था और Choice Filling भी कंप्लीट कर ली थी। तो इसके बाद में हमको जो प्रोसेस करनी है दोस्तों वो करनी है मेरिट लिस्ट की। अब दोस्तों हमको केवल एक चीज़ करना है, मेरिट लिस्ट का इंतजार करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं थर्ड नंबर पैरा में दिया गया है कि प्रथम चयन सूची जारी करना। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट राउंड की मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी 14 अगस्त। अब हमको केवल और केवल यहाँ पर 14 अगस्त का इंतजार करना है, क्योंकि दोस्तों 14 अगस्त को हमारी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। और दोस्तों 14 अगस्त को जो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी उसको आप कैसे देख पाएंगे, उसको दोस्तों आप ऑनलाइन देख पाएंगे। कैसे देख पाएंगे दोस्तों, ऑनलाइन देख पाएंगे। और साथ ही साथ अगर आपका किसी भी कॉलेज में नाम आ जाता है जो आपने Choice Filling करने के टाइम पर सिलेक्ट किए थे, तो दोस्तों आपके पास में एसएमएस भी आ जाएगा, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस भी आ जाएगा और उस एसएमएस में आपको क्लियर बता दिया जाएगा कि आपको कौन सा अलॉट किया गया है 14 अगस्त को। ठीक है, अब दोस्तों मान के चलिए हमारा किसी कॉलेज में नाम आ जाता है, तो दोस्तों नाम आने के बाद में हमको क्या करना है, जिस कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए उस कॉलेज में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको किसी कॉलेज में नाम आ जाएगा और जिस कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए उस कॉलेज में आपको खुद जाना होगा, फिजिकल आपको उपस्थित होना होगा और वहां पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन करवाने होंगे। आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम जो भी डॉक्यूमेंट का यूज किया था सभी डॉक्यूमेंट को अपने वेरिफिकेशन कराने के लिए ले जाना होगा। ओके, और जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाते हैं, इसके बाद का जो प्रोसेस करना है, उसके बाद का जो प्रोसेस करना है वो करना है आपको फीस सबमिट करने का। जी हाँ दोस्तों, क्या प्रोसेस करना है आपको फीस सबमिट करने का, यानी कि आपको 16 अगस्त से लेकर 18 अगस्त के बीच में आपको अपनी फीस सबमिट करनी होगी। क्या करनी होगी, 16 अगस्त से लेकर 18 अगस्त के बीच में आपको अपनी फीस है सबमिट करनी होगी। तो दोस्तों जो फीस सबमिट करनी है वो किस तरह से करनी होगी, वो आपको ऑनलाइन करनी होगी। ठीक है, ऑनलाइन आपकी जैसे ही फीस सबमिट हो जाती है आपका दोस्तों एडमिशन क्लियर हो जाएगा, आपका एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा। ओके, देखिए आपको अब क्या करना है, एक बार और मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। चौदह अगस्त का इंतजार करना है। चौदह अगस्त में जैसे ही आपको कोई कॉलेज अलॉट होता है उसके बाद में आपको अपने कॉलेज में जाकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेने हैं। इसके बाद में आपको क्या करना है, सोलह अगस्त का इंतजार करना है और सोलह अगस्त को आप अपनी फीस सबमिट करनी है। और दोस्तों फीस जो कैसे सबमिट करनी है वो ऑनलाइन करनी है, एम पी आई टी आई की वेबसाइट से करनी है। मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि किस तरह से हमको अपनी फीस सबमिट करनी है। ठीक है, अब दोस्तों जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने जाएंगे आप अपने कॉलेज में, तो दोस्तों कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आपको चौदह अगस्त को आपके पास मोबाइल नंबर पर भी मैसेज आ जाएगा। ठीक है, और मोबाइल नंबर पर जैसे ही मैसेज आता है उसके बाद में आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना है वहाँ पर दोस्तों अपने डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करवाने के लिए जाना होगा। साथ ही दोस्तों आपको जो भी कॉलेज मिला है उसका भी एक प्रिंट आउट आपको ले जाना होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दस पॉइंट फाइव पैरा में अभ्यर्थी को शासकीय आईटीआई में प्रवेश लेने हेतु अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र, आवश्यक प्रशिक्षण शुल्क तथा वेबसाइट से प्राप्त आवंटन का प्रिंट आउट, संपूर्ण मूल दस्तावेज की छाया प्रति के दो सेट एवं दो फोटो लेकर अपने आईटीआई में स्वयं उपस्थित होना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, सभी की यानी कि जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट दिए गए हैं उनकी दो दो सेट आपको ले जाने हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको अपने दो फोटो भी अपने साथ में ले जाने हैं और आपको जिस कॉलेज में एडमिशन चाहिए वहाँ पर आपको जाना है उस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और आपको जो भी कॉलेज अलॉट किया गया है उस कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए उसका भी एक प्रिंट आउट ले जाना है, यानी कि अलॉटमेंट लेटर का मेरिट लिस्ट का आपको एक प्रिंट आउट ले जाना है, वो भी आप चौदह अगस्त को डाउनलोड कर पाएंगे। और यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको जो भी डॉक्यूमेंट ले जाने हैं वो सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ओके, तो ये सभी डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं। और जैसे ही दोस्तों आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं और आप क्या, क्या कहते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में आपको अपनी फीस सबमिट करनी है और फीस कैसे सबमिट करनी है वो आपको अपनी ऑनलाइन फीस सबमिट करनी है। और दोस्तों मैं एक यहाँ पर आपको बता देता हूँ, एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर क्लियर लिखा गया है कि आपको जो भी कॉलेज अलॉट किया गया है उसमें आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करना है, केवल और केवल दोस्तों फोटोकॉपी सबमिट करनी। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको कॉलेज में दिखाने के लिए ज़रूर ले जाएं, लेकिन वहाँ पर सबमिट नहीं करना है, केवल आपको फोटोकॉपी ही सबमिट करनी है। ये महत्वपूर्ण जानकारी है। ओके, उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट हो आईटीआई से संबंधित कमेंट करें, क्योंकि आईटीआई से संबंधित आपको SbG Channel पर हर एक अपडेट आपको मिलेगी। साथ ही कोई भी डाउट होता है आप कमेंट करें और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। जो भी आपके डाउट है इंस्टाग्राम पर डीएम के द्वारा पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।